एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्त और चुस्त रहे। तंबाकू स्वास्त्य और तंदुरुस्ती को नुकसान पहुचाता है। सभी तंबाकू पदार खतरनाक और घातक है। अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकू से दूर रहें। मैं रहता हूँ। आपको भी रहना चाहिए। आईए तंबाकू के सामने दीवार बनकर खड़े हों। सिगरिट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है। शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है। शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है। शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है। हर किसी की जिन्दगी में कौन हीरो बनेगा, कौन विलन बनेगा ये कोई नहीं जानता। बगर इस लड़के की जिन्दगी में इसकी तकदीर ही विलन है। सबकि जिन्दगी में सर्प्राइज आते हैं, जाते हैं। लेकिन इसके जिन्दगी में बहुत सारे सर्प्राइजेज हैं और हर सर्प्राइज अपने अपनी आइंगल से मस्त होते हैं पर एक दिन अचानक उसने फैसला कर लिया कि वो डॉक्टर बनेगा आखरी क्लास पहुंचते पहुंचते वो लॉयर बनना चाहता था और जब वो टेंट में पहुंचा तब उसने सोच लिया कि वो किसान बनेगा मैं अपने परिवार को खुशी देना चाहता हूँ मैंने तुमारे ही भरोसे इस काम में हाट डाला है अंजाने में गलती की हो तो हमें माफ कर देना धरती मा पर अब जो कुछ भी बनना है उसके लिए इसने बाडी बिल्डिंग शुरू कर दी लाइफ में इसे दो चीज़े बहुत पसंद है एक है जगडा और दूसरा जगडा ही इसकी दो आदते हैं एक है ढून कर मारना और दूसरा उठा कर ले आकर मारना लेकिन इसकी एक विखनेस है दो प्रेमियों का भी छड़ना इससे देखा नहीं जाता है उसे बहुत प्यार करता हूं भाई अगर वो नहीं मिली मैं अपनी जान दे दूंगा बातों की हेल्प की है ना तो इसकी भी हेल्प कर दो बेटा अरे बड़ा आदमी बोल रहा है त तुम्हारा आशिक आ जाएगा हलो अरे टाइम हो गया यह अब देखाई क्यूं नहीं शायद वो दुलहन के जैसे कपड़े पहन रही होगी तो जा रही है पर कॉल रिसीव नहीं कर रही है उसका इंडिजार करोगी तो शादी क्या सुहाग राद भी मिस्स कर दोगी यह देखो वो आ रही है अब सॉरी लगता है बहुत लेट हो गई ना यह हमारे लिए कोई नया थोड़े है एक्चिली हमारे बैच में से ना तुम्हारी शादी पहले होनी चाहिए थी नो वेस मैं किसी ऐसे वैसे के लिए कमेट नहीं होने वाली मेरी अपनी कंडिशन्स है हैं ड्रीम्स है फीलिंग्स हैं वो तो सब की होती है ओ हो हो गारे मेरे बाज बाजरंग बली है मैं सिचादी करूंगी उसे इनके भगवान जी जैसा होना चाहिए यह मतलब श्रीर्ग्वां जी जैसा कि उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया भाई वो देखड़े में फिल्मी हीरो लगता है वाई लेकिन है वो विलेंड कि उसे हिंचा के बारे में कुछ भी बता ना हो आहिंचा का पालन करने वाला है उसे ऐसा होना चाहिए जिससे बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करें वे सोल्जर आया भागो भागो उसे ऐसा होना चाहिए जिसकी हर कोई इस तकता हो तो तुम लोग यह उसे नीचे नहीं रहता है तॉप पर रहता है जो सेकंडों मैं जा ही इस बाचरे तू नीचे रहा मिडल में रहा टॉप पे रहा है अब देखते हैं तुझे कान बचाता है यह बेवकुफ हमेशा मैं टॉप पर ही रहना पसंद करता हूं इसलिए नहीं कि लोग मुझे देख सके बल्के इसलिए ताकि मैं लोगों को देख सकूं हम समय अवे बॉप भॉप प्र ही रहा है नहीं नहीं सब्सक्रावाय है पहला है यूँ फूल मैं तुझे भगा के यहां तक लेकर आया हूँ थाकि तुझे यहां लॉक कर सिकूँ एक बाद चारु तरफ देख ले अब देख्था हूं तु कैसे डालोग मारता है अटेक्ट कि यहां कि खिसा स्वी अचारु प्रूNow gi यहां में शुझे कल्णक इब ज्चारु आचे से डर ओंग rhetoric बहुत लोगोंने मारा तो मास होगा थोड़े लोगोंने मारा तो क्लास होगा कई लोगोंने मारा तो बेस्वाध होगा और तुम लोगोंने मारा तो कामेडी जैसा होगा लेकिन अगर मैं मारू तो हमेश्या मस्त ही होगा कर दो अप्राइ। अरे यार पूलिस वाले भी आ गए अरे अब क्या होगा क्या हो रहा है यहां पे होने वाले हनुमान जहिंति के शो के लिए यहां प्रैक्टिस करा था साब जी आपको आता देख सब लोग डर से भाग गए है चलो दे तो मेरे बीवी ने तुम्हें यह स्वीट बॉक्स देने के लिए कहा है अरे यह क्या है हमने सोचा एसाई उसे अरेस्ट करेगा लेकिन वह तो इसे बैकेट दे रहा है एक रुपिया खर्च किये बगर बीटी की शादी की मले का बेटा इसका नमाद बना तो इसे क्यों आरेस्ट सब्सक्राइब करता है रात बर गुमता रहेगा और दिन बर सोता रहेगा पता नहीं पता है मेरे क्लास्रूम में मेरे इस्टुडेंट्स पर हाथ उठाया है शुकर कीजिया आपको रही मारा उस दिन सब्सक्राइब नहीं खोलता है पहले उसे पुछकर बताओ क्यों मारा था उसको बेटा रास्ते पर चलने वाली लड़कियों को धंकी देकर चिड़ा रहा था तो और क्या कर सकते हैं कंप्लेंट आई तो मैंने एक्शन लिया मा मैंने सही किया ना सही है ना यह सर हां बोल रहे है और तुम भ यह भी उंगली दिखा रही है उनकी मंदिर में शादी क्यों कर वाई तुसरों के लाफ्टा में क्यों बढ़ता है तुछ मूं का खाना निगलने देना रुख बताता हूं वह दोनों लवर्स हैं एक दूसरे को छोड़कर जी नहीं सकते इसलिए मैं हेल्प करने के लिए च खड़ा था मंगल सूतर बांधने तक चुप था लेकिन मंगल सूतर बांधने के बाद अरे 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 वित्र हो गया वह मुझ खोलकर ऐसे चिलाने लग और मेरे पुरानी दुश्मन को जैसे ऑपॉचिनिटी मिली वह बीच में आ गये तो मैं भी फिल्ड में आ गया और कौन लड़की इंसे शादी करेगी एक बात मैं साफ साफ बता देता हूं कान खोल कर सुन लीजे निर्मला देवीजी आपके इस बेटे की इस जनव में तो शादी नहीं होने वाली है हाथ क्यों दो लिया थुदा और खाले ना मां अरे सुन तो बेटा आपने गल्ती की है बेचारे उस लड़की के माता-पिता उस लड़की के बारे में उसके खांदान के बारे में आपने कुछ न की जान को खत्रा है वैसे लवस को मैं बचाता हूं तो वह दोनों कितना शादी से पहले अपने माबाप को मनवाएंगे या फिर शादी के बाद मनाएंगे यह उन लोगों का फैसला है मगर लवर्स को हमेशा एक साथ रहना चाहिए उन्हें अलग नहीं होना चाहिए बस यही तो है मेरा कॉंसेप्ट आपके इस कॉंसेप्ट की वज़े से आप जरूर एक दिन पच्टाओंगे देख लेना कि अब बेटिंग कम से कम आज भर के लिए तो मेरी इज़त बचा लिए सर यह देश सेवा है तुम्हारा ड्रेस देख लेंगे पता नहीं वो लोग क्या कहेंगे बचपन म कीजिए जो सब देखने के लिए मैं हूं आप selection procedure रेटेंट किए अब मेरी इजब बचा यह यह सब क्या जाय है स्टेप वाकिंग स्टेप वाकिंग वाकिंग स्टेप वाकिंग बैस राइज़ा अनमस्ते सर सूरिया लिख़ो भागो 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 तो यहां बाहर क्यों बेटा है बेटा अंदर आना चाहिए था ना जब मेरे पास मेरा यह भगवान है तो मुझे उस भगवान की क्या जरूत है माँ तिल छोलिया तुने मेरा शोना बेटा कर्चे के लिए पैसा चाहिए क्या नहीं माँ क्यों तुम्हारे पती से गाली खाकर हसता ही रहूंगा आज पापा कह रहे थी कि मुझे कोई लड़की नहीं मिलेगी म माँ कुछ भी बोलो लेकिन मुझे आपके पती पर बहुत गुस्सा आता है मेरे पती है थोड़ी तो इज़त कर बेटा आई नो माँ पट ही बाते सीरियसली क्यों लेता है सीरियसली नहीं लू तो और क्या करूं चलो मानता हूं कि मैं बच्पन में डॉक्टर लॉयर तो मैं सोने जैसे लटकीसे प्यार करे के तुम्हारे पती के सामने ला How Star कर के ये बुलुआ उनकल इस लड़के में और किसे से शादी नहीं करूंगी प्लीज अंकल नहीं उनकल मैं आपके बेटे से यह शादी करूंगी उसा अगर नहीं बुलॐं अंगा तो मैं तुम्हा बताओ, लब करना है मुझे लड़के ढूंड के दे, सब को सब तरह की लड़किया पसंद नहीं आती, वो क्या है कि सब को अलग-अलग टेस्ट होता है, तुम बताओ, तुम्हारा टेस्ट किया है, तुम्हें किस तरह की लड़की चाहिए, मैं दूड़ूगा, मेरी होने वा लड़की तो बहुत सुंदर दिखती है, अरे वही तो मैटर है, उस डिमपल के ही वजह से तो, तो मेरी लाइफ का ट्रैक ही चेंज हो गया, तुम्हें मेरी लाइफ का एक सीक्रेट मैं तुशे बताता हूं, तुम ले ध्यान से, बताओ, सब कुछ भूल गया फेल हो गया उसके बाद वही फीलिंग टेंट में भी आ गई वन सकेंड डिमपल बुक पकड़ने के लिए बोला तो हाथ में जो हॉल टिकेट था वो नीचे गिर गया और पढ़ा हुआ सब भूल गया एक सब्जेक्ट लोगया रिजर्ट फेल सो सिगनल रेड था बाजू में देखा तो स्कूटी खड़ी थी और उस पर पिंक चूडीदार में लड़की थी और उसे भी डिमपल था ट्राफिक सिगनल रेड से कब ग्रीन हुआ कुछ पता ही नहीं चला पीछे से क्वालीस ने ठोकर मारी तो मुझे पता चला कि मेरी बु कि मुझे नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए हालो हाब लाब लाब हाब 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 मेडिसिन्स हाब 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 एक्सक्यूज मी मैं अंदर आ सकता हूँ हाब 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 तुमने कल मुझे जैसे आई लव यू कहा था वो मैंने एक्सपेक्ट डाद बिजन्स ट्रिप पर गए है मा तो हमेशा बजी रहती है शॉपिंग करने में फ्रेंज को कॉल करने का टाइम नहीं मिला था मेडिसिन्स बिल्स एक्सेटरा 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 यह सब का कॉन धिहान रखता अगर कोई मेरे साथ रहेगा तो सेक्योर रहोंगी यही सोचकर वो कहा यहीं सोचकर वो कहा सब्सक्राइब यहीं कह दिया और कुछ नहीं तो आप अब अरे यह क्या इतनी जल्दी चा रहे हो तुमने कितने पुर्णी किये हो जो तुम्हें ऐसा लड़का मिला तुम्हारे लिए यह बेचारा सुबे से कितना परिशान हो रहा था और मेरापती है जो किसी काम का नहीं मैं बताती हुआ थो तूम मत बोलो देखो बेटी में कितनी महनभला करती हूं लेकिन वह दिनमें एक बार भी फोल नहीं करता तुम दोनों को देखकर लगता है सांक्षाट शिव पार्वती की जोई है और मैं बोल रही हुँ ना तुम दोनों बिल्कुल लक्षमी नारायन जैसे दिखते हो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है क्या कब से रोकने की कोशिच करा हो इतना ओवर कि इसका अद्वांटेज लेकर कहल अगर तुम कोई प्रॉब्लम क्रियेट करो तो पुलीस कंप्लेइन करने के लिए मुझे तुम्हारा नंबर चाहिए सिर्फ सेफटी के लिए बाई लव से ज्यादा फ्रेंड्शिप बड़ी होती है यह मैं आज समझ किया लड़का लड़का होता है लेकिन लड़की लड़की होती है चीकतो है ना चलो चलते है अरे थोड़ा रुख तो सही उसे जाने तक देखते है यह बगवार चलते हैं मेरे दोस्त के लिए एक बार त लड़की अगर पसंद आई है तो यहां बैठा की हुए जाके प्रपोस करना अबे कार ब्रोकर हम खुझ जाकर आई लव यू बोलेंगे तो अपनी इज़त का क्या मतलब मेरे जाकर बोलने का कोई मतलब नहीं है उसे खुद ही आकर प्रपोस करना होगा पहले मुलाकात में उसने तुझे बेवकुप बनाया तुझे अभी भी लगता है कि वह यहां आके तुझे प्रपोस करेंगे यह फेक आई लव यू बोलने वाले से रियल आई लव यू बुलवाना यही तो हिरोईजम होता है यह खाने का वक्त है बाद में बात करते हैं अब लड़की एक सा प्रपोस करोगी नहीं और तुम चाहते कि वह तुमें प्रपोस करें और इस मामले में तुम्हारे सारे प्रब्लम सॉल्व कर सकता है कैंडिडेट कौन है वो लवर्स लोगों का लव गुरू है वो फ्यार करने वालों का लव डॉक्टर है अच्छा आज कल फेस्बूक यूटूब टूटर पर उसने हलचल मजा के रग दी है अगर तुम्हें प्यार में कोई दिक्कत है परिशानी है रिश्तेदारों से दोस तुम्हारी गल्फ्रेंट तुम्हें भाव नहीं दे रही है प्यार महबत इश्क और उल्फत में अगर तुम्हें किसी भी तरह की कोई समस्या है तो उसका होल से समाधान हूं मैं लोब मास्टर प्रोफेसर लब गुरू को प्रोफेसर दोनीया की शान हूं मैं उल्फत पहचान आजा भेभी अब शॉर्य जादा इंजार कर वादिया और येस्जादा इंजार कर राएंगे तभी तो मेरी वैल्ली बडेगी इसंट रight मेरे पिता सोनिका इंसान तेखकर एक फारमर बने और मैं काशीनात की फिल्म देखकर लव गुरू बने बासिकलि आयलव लव लव स्टोरी लवर्स अन एन बानी हट जोग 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 जोगई जोग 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 अरे यह है कॉंज शीनात है लेकिल अंडर तो बहुत मेरम है यार, लब किसको हुआ है, तुमको हुआ है न, I know, चलो अपना हाथ दो, अरे यह हाथ नहीं, ब्रो, बया हाथ दो, क्योंकि यह हाथ सीधा कनेक्ट होता है हाथ से, यही लब हुआ है, कमिट करने से पहले, त्री कंडिशन, कंडिशन नमा वन, पेमेंट सिर कोई सवाल नहीं होगा मैं जो कहूंगा उसे पूरी तरह से फॉलो किया जाना चाहिए कंडिशन निम्बर फॉर आपने तो तीन ही बोला था सर तीन बोली थी एक फ्री है सी एवरी सिटिंग इस वेरी वेरी कॉस्ली वह तो पता हो रहा है मालूम होना भी चाहिए तो डील है इंद्धील को तुमने कब देखा और तब क्या हुआ रास्ते में देखा तो एक्सिडेंट होगी और उसके बाद नो बोली होगी सब आपको कैसे पता एक्स्पीरियंस है मुन्ना तो अब तुम उस लरकी से सीरियसली प्यार करना चाहते हो और वह खुद आकर तुम्हें प वह पहली बार क्या बोली तुम्हें I love you तुम उसके पास स्ट्रेट जाओ और बोलो कि तुम्हारे I love you बोलने से मेरी लाइफ में एक बहुत बड़ा डेमेज हो चुका है तो अब अगर तो मुझे I hate you बोल दोगी तो मेरी लाइफ में सब बैलेंस हो जाएगा वो I hate you बोलेग मेरी उम्र भी बहुत कम है मैं तो कोई अच्छी लड़की ढून कर शादी करके फादर बनने का बहुत बड़ा ड्रीम देख रहा हूं मेरे फिलिंग्स के साथ मत खेलो मेरे तुम्हारे बिच कोई जगड़ा नहीं है बस एक बार अपना दिल खोल कर अपने मुझे I hate you बोल हालो मिश अब अजया अवाज नहीं आई तरी हलो हई इधर आप लिया ना बेक असुर आदमी को मैंने बार तो मैं एक नंबर का बुरा आदमी हो कि नहीं भाई भाई मुझे एक कान सुनाई देता था आप ने थपड मारा तो मुझे दूसरे कान से भी सुनाई देने लगा और यार यह कोई पागल आदमी है एक दो सिच्वेशन देखकर एक आदमी अच्छा है या बुरा यह कोई डिसाइड नहीं कर सकता है एक काम करो चार-पांच दिन मेरे साथ घूमो उसके बाद आपको खुद पता चलेगा कि मैं अच्छा हूं या बुरा हूं फिर मुझे लड़की ने रियली आई हेट यू बोला तो मैं क्या करूंगा पगला है तु सच में अगले दो-तिन दिन में वह तुमसे प्यार करती हूं तुम्हारे बिना रहनी सकती हूं ऐसा वह खुद आकर बोलेगी और वह नहीं बोली तो मैं बुलवाओंगा लड़की चाहे कितनी स्ट्रांग क्यों नहीं हो एक टच एक किस और एक बार हां किया तु वह पूरी तरह से मेल्ट हो जाती है तुम अपरी लव स्टोरी को एक बुक की तरह फील करो पूरी जनरेशन को हैल्प मिल जाएगी फॉल्ट नमर वान कमपैनियन बी गुड कमपैनियन किसी भी पार्क म किसी नहीं तुम्हां दूसर को थेयर्टर नहीं मिला क्या हम जैसे बुरे लोग ऐसी जगह पर आते हैं यह मेरा फेवरेट थेयर्टर है यह अरे मेरी किस्मत हलो इतनी टाइट टीशेट पहने की क्या जरू रहत थी सबको अपने डोले शोले दिखाने थे क्या हां आप क्य कि बहस करने के लिए आयो जाओ बाहर जाकर बहस करो कि सॉरी सर अवे फ्रेंड है घर जातों बीवी परिशान करती है थेयर्टर में वैठो तो यह लवर्स परिशान करती है नो टच नो किस एक तो किया नहीं नहीं किया तो फिर क्या क्या अचा यह बताओ तुम उसे कौन स यह ले गया जब कुछ वेस्ट कर दिया तुने कौन सी फिल्म दिखाई उसे यह सूपर सिनेमा सर कौन सा सूपर सिनेमा जो अच्ट कर जो हो कि अनुगा दो यह टकाने के बाद तो प्रेगनंट लेडी के डिलिवरी वहीं पर हो जा दिया तो उसे देखके तेरी लवस्तोरी कैसे शुरू होगी नॉनसेसए तू तू स्थो पिथ है तू तेरा सेम्ही पूल्य है तू किया गरे सर उसे कुछ पता अप्रोच नम्मर वन पूरी तरह से बरबाद हो गई है अप्रोच नम्मर टू शेरिंग इसे पूरी तरह से करक्पर्फर्म करना जूट बोलो लड़की को इंप्रेस करो उसकी भावराओं को समझो उसे किसी यूद्सेंटर में लेकर जाओ उसे मनाओ और फिर एंगेज हो ज से काम क्या करते हो तो बहुत काम करता हूं मैं लेकिन पगाराने जैसा कोई काम नहीं करता और बहुत पढ़ाई कि यह लड़की से मुझे दो बार प्यार हो गया था फरस्टम मैंने उसके घर में देख तो वह डांस कर रही थी उसे देखते ही मेरा चाय का कप टप से नीचे गिर गिया सिर्फ यह कप ही नहीं फिसला था मेरा दो दिल भी फिसल लब एट फसाइट नेक्स टाइम बच्चों के साथ मिलकर वो कबुतर उड़ा रही थी क्लोज अप रिविल में उसकी शकल देखी तो देखते देखते सारे कबुतर उड़ गए और सिर्फ कबुतर ही नहीं उड़ गए मेरा दिल भी उड़ गया देट सेकंड साइट उसके बात देखा कि वो किसी और से लव कर रही है चलो कोई बात नहीं उसके साथ वो रहे के खुश है तो मैं भी निकल गया और चोड़ दिया चोड़ दिया तुमने तुम तो प्यार के से प्यार हुआ था प्यार राम नव्मी के दिन एक दादा जी मंदिर की सीड़ी चड़ रहे थे और अचानक से उनका पहर भी सल गया ऐसा लगा जैसे राम जी ने सोहम अपना दूद भीजा था उन्हें बचाने के लिए मैं तो फिदा हो गई थी उस पर मंदिर से दर्शन करके बाहर आते वक्त मैंने देखा कि वही लड़का उस दादा जी को डाट रहा था उसकी बाइक के सामने चप्तर रखने के लिए तभी मुझे पता चला कि उसके लख्षन राम जी के जैसे रही बल्कि जावन के जैसे थे उसके बाद मैंने बहुत साई लड़कों को देखा पर कहीं भी मुझे ऐसा लड़का नहीं मिला जैसा मुझे चाहिए था भगवान ने मुझे यूटन देकर वही लाकर ख इंकों के नान स्टाप भाज जाएगी फिर पश्तारमत तुम समझ नहीं रहे इसे मैंने जितनी भी ट्रिक्स समझाई वह सब फ्लॉप हो गई है ले जो इसे आती है यह किसके साथ उची आवाज में बात कर रहा है इससे मुझे समझ कर रखा है अब मैं शेर हूं मैं शेर पूरू है एक्शन हीरो क्यों बन रहे है अप सर पांच नहीं जादा दे लिजे मगर अच्छा आइए इसको आइए देरे से कोई फाइस नहीं लूगा पूरे बीस हजार लूगा पूचिस ते हाँ ठीक है भाई बीस हजार नहीं तो हमारे दिल पकी सर कॉप्रमाइस कॉप पूच्छ में तो हुआ रहे है सर यह चाहिए बच्पन में मेरी दादी मुझसे कहा करती थी मुझसे चादी करने वाला लरका हाथी में राजकुमार की तरह आकर मुझे ले जाएगा ओए बुल-बुल हाथी पर बैठने वाले सभी राजकुमार नहीं बनते हैं और बाया हाथ उठाने वाले अमिता बच्चन नहीं बन सकते हैं और हर कोई अमरिश पूरी की तरह विलन नहीं बन सकते नियत अच्छी होनी चाहिए उसमें लोगों को हसानी की कला होनी चाहिए लोगों के दुखदर्द को समझनी की ताकत होनी चाहिए वही इंसान होता है यू माइंड इट समझ गई अगर नहीं समझ मैं तो चुप-चाप मेरे पीछे-पीछे मैं कुछ नहीं दिलवाऊंगा वैसे टाइम किसको यह समझाने का अब रोच नमर थी भी बरबाद हो गई तो अब हम गाते हैं प्रोच नमर फॉर की तरह सरे प्रोच नमर फॉर क्या है सिक्योरिटी सिक्योरिटी हमारे लड़के को चीते से भी थेज भागना होगा वो आ रहा है देखो है बैग बैग अरे बोदे को मेरा बैग लिके पाग रहा है होगा बैग पाग रहा है आपके पागना है हुआ भाद हैँण सवापे बैग तरह साथ जोच बचकर मेए है है आ पार मैंजर कि भी बागल खाए लाग अ, हाएं, हाएं. पाता हैं जब हाएं, जब हाएं. कि अबस्धर दीक, बागल कमा दीक प्लैक हाएं, यह जा कर फाइट करके मेरा बैग लेकर आओ ना वो मेरा फेवरेट बैग है जाओ ना यह बैग अनर मैं हूँ या तुम हो मुजिक साइड हो जारे यह यह बैग क्या करिद्स यह यद। यह और इंपकत तुम किस भी हो गए सार आपका आइडिया काम कर गया सर लड़की को छुड़ा लीजे सर छुड़ाऊंगा छुड़ाऊंगा अरे मेरी माँ सब कुछ करेक्ट है ना मैंने पहले ही बताया था मैं बहुत बुरा इंसान हूँ अब घर जाओ और जाके सूजा थैंक यू कर दू़के सुर जर करो सुपर किस भी हो गया है तो अब समझो लब हो गया आज रात को सोगी नहीं कल सुबह आकर तुमसे बोलेगी कि क्या तुम मुझे प्यार करते हो या नहीं हाँ बोलो लड़की बहुत ही फास्त देखलेना वो सबको समालेगी अब सबकुछ वो है तुम्हारे दबाने से यह पता चल है कि तुम दीप लीव एक हो लेकिन उसके हाट में जाने के लिए तुने मेरी चाती में लात मारी कौन सर तुने लात मारी थी ओवरेक्टिंग मत कर आप चल जा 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 सर जा जा कब दूं सर क्या पेमेंट तुने तो सुन कल शाम को मेरे अड़े पर आ जाना अब सुन बेटा मैं यहां एक फंक्शन में आई हूँ यहां बहुत सारी अच्छी लड़किया है दिखने में भी बहुत अच्छी है तो अपने लिए लड़की खुड ढूंडेगा या फिर मैं ही डून लू अल्मोस्ट मैंने देखी लिए मां कोई भी कास्ट की होगी तो चलेग लेकिन दिखने में अच्छी और चाहिए तो पता है ना आपको लड़की सिर्फ गोरी ही नहीं होनी चाहिए लड़की संसकारी गुणी अच्छेकरी होनी चाहिए उस मामले में तो मेरी वाली पक्का गोल्ड है अरे यह तो रूड गोल्ड लग रही है मां मैं बाद में पोन करता हूँ हम में जैसा प्लान किया था बिल्कुल वैसा ही हुआ अच्छा तो पहले से फिक्स था क्या अगर मैं ऐसे ही जाकर इसे प्रपोस कर देती तो मुझे डिम्पल पड़ते हैं इस वजह से वो मुझे रिजेक्ट कर देता कोई जवाब नहीं देता यह जो कुछ भी है ना मेरी वज़ा से हुआ है मेरी वज़ासे अब थोस्ति के नाम अगर मैं नहीं होता तो कुछ भी नहीं होता अच्छा तो मैंने कोई रही है तू नहीं को अपने आपको बड़ी तोप समझ रहा है क्या वोल रहा है तुम दोनों नहीं मुझे बहुत है मेरी चाइल्ड होड ड्रीम को फुल्फिल करने के लिए थांक यू सो मच आइड अच्छा तुम दोनों ऐसे आए होगे और यह सामने से आई होगी अचानक मिल गए तो कैजूली बाद करने बटे होगे सही कह रहाँ ना गुरुजी एक्टम सही बोला लेकिन मैंने तुम्हें शाम को आने के लिए का था तुम सुबह क्यों आगे लेना तो हो चुका है अब देना बाकी है क्या देना तुम्हें अरे वह वोटका है वोटका अब जरा आंके शीवा भाई के फिल्म नहीं देखने को कहने वाला तू को होता है अप्रोच नंबर टू क्या था महात्मा लोग पैदा हुए इस राज्य में तुम उससे जूट बोलने के लिए बोल रहा है जूट बोलने को अप्रोच नंबर थ्री क्या था यह जो भी मांगेगी उसे दि बॉसको बॉसको देखिए प्रोफेसर है क्या तू हां शिवा जी नगर में मांस बेचने वाला कमीना है तू अरे मार उसे मार मैं नहीं आया था मार उसे मार आया रुक तेरे पास भी मैं आ रहा हूं एक मिनिट ज़रा इसकी पिटाई होने दे यह बॉस यह चेर लेकर कर निकाल दूंगी तुम्हें दुनिया की ग्रेट लवर मान लेता यह सब छोड़कर तुम ड्रामा करें मेरे सामने ड्रामा सिस्टर फीलिंग भाई बहन भाई हो तो ऐसा बहन हो तो ऐसी भाई बहन का प्यार इन सारी फिल्मों का रिकार्ड तो तुमने ब्रेक कर दिया फ तुम कौन हो मैं कौन हो खताम समझे तुझे पिल्मेंट चाहिए तुम मेरा फ्रेंड है इसलिए तुझे बाद में मारूंगा अरे बहुत एक समोसा तो खांगर जाओ चलो यहां से गौरी, तुम यहां पर उदास क्यों बैठी हो, उस लड़के का गुसा तुम खाने पर क्यों निकाल रही हो गौरी तुम जैसे सुन्दर लड़की पाने के लिए कई लड़के भगवान के सामने घी का दिया जला कर प्राथना करते हैं वैसे भी तुम नहीं मिले इसलिए उसे सैड होना चाहिए तुम यहां बैठ कर क्यों रो रही हो गौरी अगर तुम्हें अपने प्यार पर भरोसा है तो तुम अपना वन वे लव टूबे बना कर मुझे दिखाओ अगर मुझे सच में लगा कि तुम्हारे प्यार में सच्चाई है तो मैं खुद उस लड़के के साथ तुम्हारी शादी करवा दोगी चीक है लव यू मा नहीं नहीं उसे अइसे मत काटो है हाई हाई मुझे तुम से बहुत ज़रुरी बात करनी है को हो यह गौरी है शार्दा और आश्वर्ण यह ना किसी से प्यार करती है अगर तुम अपने भाइया से बात करती हो वह पापा भी घर पर है लेकिन भाहिया घर में है प्रभू कुछ भी करके इस लड़की को मेरे घर की बहु बना दो हाँ एक काम करो कल हम रुतिंजे टेंपल में होम रखने वाले हैं तुम सब लोग वही आ जाओ लड़की कौन है जिसने परपल कलर का चुड़ीदार पहना है कितनी सुदर थी ना उसे घर पल आना चाहिए था ना बेटा मैं भी उसे थोड़ी बात्चीत कर लेती है मां आप क्या सोच रही है मुझे पता है ओवर इमेजिनेशन मत कीजिए वो किसी से प्यार करती है प्यार यह आज कल की लड़कियां भी ना बड़ी बाद में होती है प्यार में पहले ही पढ़ जाती है जा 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 तू जा आपने तो मेरे सारे सपने तोड़ दिये प्रभू हाई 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 ठीक है नमस्ते हाई कितने लेट आये हो सौरी भाया हाँ कि आज तो पूरी होमली लग रही है ये यह भाया भाया वह लोग मेरी फ्रेंडस है कोई प्यार व्यार का चक्कर है आप हमेशा प्यार करने वालों की मदद करते हैं ना तुम मेरी फ्रेंड की भी यह ना मदद करनी है तो ठीक है कर देते हैं भाया यह लक्षमी राधा श्वेता रहा है कि बच्पन से ही मैं उससे बहुत प्यार करती हूं उसके अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं जगती पर मैंने उससे जूट कहा और उसके दोस्त के साथ में कर ड्रामा भी किया लेक वह मेरे पीछे नहीं आया था मैं उसके पीछे गए थी मैंने उससे हमेशा ऐसे प्यार करूंगी और से छोटी बच्चे की तरह संभालूंगी हैलो बस हुआ पहले उस लड़के के डीटेल्स दो मैं खुद बात कर रही हूं ना तुम बीच में क्यों बोल रही हो हां मैं इ मैं कमा कर बाल लूंगी इसके बाद तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता है शीवा भाया बोल रही है वह बुरा आदमी है समझ में नहीं आता क्या तेरा सिर्फ हां मैं जिससे प्यार करती हूं वह और कोई नहीं बल्कि कि यही है भाया जल्दि मेरी इच्छा पूली कर दी तुम्हें नो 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 मैं अपनी बेटी की शादी उसके साथ नहीं करवाँगा हजारों लोगों को काम देने वाला एक कॉर्परेट कंपनी का ओनर एक अनिम्प्लाइट के साथ अपनी बेटी की सादी करेगा तो लोग क्या कहेंगे वह अनेंप्लोईड वह मारी लव स्टॉड़ी थोड़ी अलग है चोड़ो से हमारी लव स्टॉरी क्यों अलग है उन्हें अपने प्यार पर अगर भरोसा है तो वो लोग अपनी जिन्दगी बना लेंगे सही का उसके अलावा किसी और से शादी करेंगे तो वो अपनी जिन्दगी में खुश नहीं रहपाएगी मुझे अशा लगता है मुझे भी ऐसा ही लग रहा है जी हमारे प्यार को हमारे घरवालोंने सुपोर्ट नहीं कि अधी माँ बनकर अपनी बेटी के प्यार को सपोर्ट करना चाहती हूं प्लीज मान जाहिए बच्ची की खुशी के सामने क्या जाइदाद क्या पैसा अब मान भीजा शशी जब सारे लोग तुम्हारे साथ है तो मैं क्या कह सकता हूँ येस येस बुरा मत मानिये सपोर्ट करता है तो केमिस्टी ड़संट सपोर्ट करें आप सब्सक्राइब अपनी बेटी की शादी की बजाए तोड़ने की कोशिश कर रहा है मेरा बाप हमें आपका बेटा बहुत पसंद है सब्सक्राइब बेटे को तो बच्पन से ही देश भक्ती समाध सेवा बहुत बचन है तो अच्छा है कम से कम मा ने तो बचा लिया सूर्या कॉफी वाह वेसे तने डल की लग रही हो प्रोफेसर का डायलोग सुनकर इंफ्लूएंस हो गया क्या वो क्या है ना यह थोड़ा डर लग रहा है और कुछ नहीं मेरे तो दो हुए यह तीसरा वाला है डर लग रहा है मैं जो बुलता हूं सुनो जबरदस्ती से प्यार करने वाले जो बहादूर प्रेमी होते हैं वह हमेशा मास रहते हैं उनकी एक इच्छा होती है कि लोग उनकी मूच देके और खुश हो जाए गले में मंगल सूत्र बांधने वाला लड़का और दिल से चाहने वाली लड़की आजकल तो जमाना ऐसा है कि लड़की नाराज हो जाए तो साथ समंदर पार से भी उठा लाते हैं तो डरना चड़ो यह तो सारी बक्वास बाते हैं तुम्हें मुझे त तुम पर भरोसा है तो साथ फेले लेने की डेट फिक्स करते हैं आजा हुआ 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 यह सबने बात कीजिए होवन पुत्र हनुमान की जै खूब तरक्की करने तुम्हारे पिता जी कहां है अरे आप अभी आ रहे हैं नमस्ते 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 इस पेशल क्लास था ना इसी लिए ये लोग बस जा ही रहें बस आज़े तो फिर मिलेंगे बाई मैं ज़रा छोड़ कर दो दोनों को डिप्समार आए तुम्हार तरह को अब कर शोड़ सब्सक्राइब करने चाहता हुआ यह घुक राति हैं तरह गर्धिक्रमार और तरह करें और आपके साथ मैं कुछ परस्नल बात करने चाहता हूँ एमाइ आपकी माने अपने सब कुछ बेच कर यह जिम त् कर आपको दिया है तो उन लोगों के सामने अपने बेटे का सर जुकना नहीं चाहिए इसलिए उसने ये सब किया आपके लिए देखे सर आप इतने दिने तक बिना किसी जिम्यदारी के जीते आएं लेकिन अब तो आप सर थोड़ी सी जिम्यदारी अपने सर पर ओड़ लीजिए आपकी जिंदिगी में नया कोई आ रहा है जरा उसके बारे मिए एक बार सोच लीजिए इस तरह की बाते आप अपने देखे सर मेरे लिए मेरी पत्मी मुझे प्राणों से ज्यादा प्यारी है अगर उसकी आँखों से एक पूंद आंसु भी निकला ना तो मुझे सहन नहीं होगा सर पापा पापा उसके प्यार की बुनियाद पर खड़े इस जिम को अच्छी तरह से चलाइएगा सर प्लीज किसी भी बात को सिरियसली न लेने वाला वो लड़का उस दिन अपने पिता की बात को लेकर बहुत सिरियस हो गया रात को ठीक से सो नहीं पाया सूबह होने से पहले उसकी तकदीर ने उसके लिए एक सर्प्राइज रेडी कर रख रहा है हैं हैं है एइसा सप्राइज दोगे अरे सप्राइज यह नहीं है बेटा बाहर है सप्राइज कांग्राइचुलेशन्स नहीं भाई हैपी बर्थ दे बोलना है यह बेल्कुल सही कह रहा है बेटा आमी से लेटर आया है आमी में मैंने तो पास होने जैसा कुछ लिखा नहीं है नमस्ते जी आपको एक शुब समाचार देना है कैसा शुब समाचार वह क्या है ना जबसे आपकी बेटी की मंगनी मेरे बेटे के साथ हुई है तब से उसका सब कुछ शुब हो रहा है और मी से उसका सेलेक्शन ओडर आपको कोई दिकत नहीं है तो यह बात नहीं तो हुई गई है नो प्रावल्म और राइट दें थैंक यू थैंक यू सो मच थैंक यू बेटा तू एक गाय तक की रखवाली नहीं कर सकता और अब देश की रखवाली करने जा रहा है विजाई बाबा अ हुआ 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 ह अभी अभी तो एंगेजमेंट हुई है तुम्हारा पती बनने वाला हूँ जिम ओपन की है कल के दिन में शादी करके अच्छा संसार बसाने का छोड़ कर मतलब ज्यादा कुछ नहीं सीधा अपने बाप के पास अरे मेरे होने वाले पती को आर्मी में भेज रहे हैं कलकेदी नकर उसे कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा और तो और इस पपी का क्या हाल होगा ऐसे जोर से रोते हुए शुरूती के रेंज में आंसू दिखा कर बड़ा सेन क्रियेट कर दो बस सुनो मेरा आर्मी जाने का प्रोग्रम कैसे भी कैंसल कर दो प्लीज तो इस पॉपी के साथ और तुम्हारे साथ मैं खुशी-खुशी रहे जाऊंगा मुझे डाउट है कि हमारी चादी होगी भी तुम्हें ऐसा क्यों बोल रही हो तुम्हें मेरी फ आघर मिस्किया खाना नहीं मिल्ता है अगर इसे में तो मामी में नहीं गय तो हमारी चादी होगी और मुझे dry but also जली चांसे की नहीं होगी ऐसी बात नहीं है जानू सोचा था मैं ड्रामा कर रहा हूं लेकिन यह तो मुझसे भी बड़ी ट्रामे पास है ऐसा है तो यह प्लान वर्क आउट नहीं होगा क्या जानू बिल्कुल भी नहीं जल्दी आना बेजा आखरी मुवमेंट में तो कम से कम पार्टी चेंज करो ना प्लीज मां कभी अपनी पार्टी चेंज नहीं करती यह टाइम जोग करने का नहीं है एकनी सारी लोग तुझे चोड़ने आए नहीं जाएगा तो कैसे लगेगा सुनिए आशिरवाद तो दीज चाहते हैं 400 लोग एंजिनियर बनना चाहते हैं लेकिन डबल दिल रहने वाले मुझ जैसे लोग सोल्जर बनना चाहते हैं खुश हो जाओ इस एरिया में मेरे बारे में जो कोई पूछेगा ना उसे स्वीट खिला कर खुश कर दो अच्छे से अपना काम करना और पूरा ख् यह कौन है ऐसा लग रहा है जैसे सीधा यहां से जंग लड़ने जा रहा हो पूरी फैमिली लेकर आगे अपनी विदाई के लिए अरे हमारी कुई फैमिली नहीं है क्या हो बच्छे जल्दी चलो टाइम हो रहा है आप उसी जानते हैं क्या सर बच्पन से ही सोल्जर है बोल आपको अभी पहचाना ना पहचान लिया बॉस आप दूर खड़े तर ने इसलिए पहचान नहीं पाया सफर में जाने से पहले पुरे परिवार का अश्रवाद लेना बहुत जरूरी है सफर बहुत अच्छे से गुजरता है देखो मैं भी अपना पूरा परिवार लेकर आ किर आंब ओाना बाधेश लेखो ... कि ऑनlie आपवारिंग टे जूर्वार बहुत के टूर से एकरे पिझाद favorite अ理 का बढ़ से बीत गूरा एकर नहीं एकर द बुझे के बी इचले से अकटे जो औार लरह Each one is best 17 वामने तर ऑूरा को एकी तर आया बआब़ेंजश मैं वाह गक कावेरी सुब्बू के सामने तू बजा रहा है जब सब लोगों को अलर्ट रहना है सभी लोग अपनी कॉफी टी लेकर अपनी सीट पना कर बैठ जाए रुक बै देखो मैं तो इस्टे कॉन है बहुत के क्या करूँ अब क्या करूँ अब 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 तर्ड अब बुड़ बु क्यों बे मुझे क्यों नहीं अब आप अब अर्य वह नटकी बेचारी बैचारी जाओ जाके बचाओ उसे अरे जारा उसकी शकल तो देखो कितना डरा होना है दिखने में बिल्कुल चंबल के डाकू की तरह लग रहा है पुलिस वाले कुछ नहीं बोल रहा है हम लोग क्या है भाई कि आपके जैसा कोई सोल्जर हो तो इसको बचा सकता है एक कोशिश करके देखो भाई अगर मेरे सामने कोई भी आया तो उसे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा अलो हमारे भी हाथ पर इंपोर्टन्ट है चाहो तो तुमी जाकर बचा लो अभी रेल्विल स्टेशन पर हूँ आधे घंटे में प्रहुच जाओंगा ठीक सिर समझा देना हम से टकराएगा तो वो पचेगा नहीं चुड़ो कि नीचे करो ए बच्चा तू जानता है किससे टकरा रहा है कावेरी सुबू का दूसरा नाम मौत है मुर्गा चिलाता है तो सुबा होती है बिल्ली चिलाती है तो अशुब होता है लेकिन जब यह सूरिया अपने उंगलियां बचाता है तो सामने जो भी खड़ा है उसका नसीब हमेशा हमेशा के लिए खराब हो जाता है उड़ा तो इसे बोस गेट इंसाइड मैं बार क्यों करा हूँ अब तो पूरी सटक गई है मेरी एई खाट तो कर तो कर तो साइडना एऑ़ा तोस गेशर कर यह जाए बॉस ऐसे ले जाए यह ऐसे ले जाए यह फिर ऐसे ले जाए यह मुझे कोई दिक्कार नहीं है सौरी बॉस है अब आए यह वह उठेगा यह डॉट है आराम से सो चुका है तैंक्स की जरूत नहीं है तुम पूंच रहे थे न मेरा प्रेमी कौन है तो गऑ से देखो यह है मेरा प्रेमी हाँ मैं इसे ही प्यार करती हूँ कौन है ये लड़की क्यों इसे अपना लवर कह रही है इन दोनों के बीच में कौन सी लव स्टोरी है ये एसे स्टेक उस सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आफ्टर अस्माल प्रेग अरे आप हैं कौन और मुझे अपना लवर क्यों बुला रही हो और वोलो कौन थे अरे होई मैं आप से ही तो पूझ रहा हूँ रुकिये वाँ अरे असे रो क्यों रही हो अरे यह क्या टर्न हो गया लाइफ में इच्छे वाँ अब कहां गई है मैडम मैडम अरे यह क्या कर रही हो? सुसाइड कर रही हो मेरी बात मानो आत्महत्या करना बहुत बड़ा पापे पता नहीं है क्या? मेरी बात मानो जरा मेरे बारे में तो सोचो अगर आपका कुछ भी हो जाए तो औरे औरे जरा सोचो तो मुझे तो सब के सामने लवर बोल दिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो सब लोग ऐसा सोचेंगे कि मैंने तुम्हें धक्का दे दिया और मुझे फांसी हो जाएगी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम में तो मैं मदद करूंगा ना आपकी इसलिए कि शांत हो जाएए बैटकर आराम से बात करते हैं आई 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 अरे हाथ दो ना हाथ दो मेरा यकीन करो हाथ दो हाथ दो ना आओ बोलो क्या प्रॉब्लम है आपकी मेरा नाम हांसिका है यह आशु पोच कर भी बता सकती हो ना पहले आशु पोच लो आज पास के सौग आउ में से सिर्फ मेरा ही खांदान है जो गरीबों की मदद करने में विश्वास रखता है हमारी और शेयर खांदान की दुश्मनी है फिर भी मैंने उसी खांदान के एक लड़के से प्यार किया और वो लड़का मुंबई में काम करता है मैं भी मुंबई मेरे घरवालों ने मुझे पंकड़ लिया अगर घरवालों को यह पता चल गया कि मैं उस दड़के से प्यार करती हूं तो वह लोग मुझे मार देंगे और उसे भी मार देंगे को बचाने के लिए मुझे भंसा दिया क्या तुम भी ना तुमारे लवर को फोन करकि अभी तुम इसके पास जा सकती होना संजे किसी काम से दुबई जा रहा है अरे इतना ही ना तो उसके लिए सुसेट करने की जरूद है तब तक अपने फ्रेंड के पास जाके रहे लो अच्छा बस एक हफ्ता रुख जाओ अपने फ्रेंड को सारी बाते बता दो और उसके बाद अपने लवर के साथ भाग जो मेरे घरवालों न तुम को बताता हूं जरा सुनो अभी तुम्हारा अपने घर जाना ही बेटर रहेगा अभी चली जाओगी तो भागी हुई लड़की वापस आगए यह सोचकर खुश हो जाएंगे सब और एक हफते के बाद थिर से भाग जाना अरे एक हफता पहली तो भागी ती अभी वा यह सब जरूरी था क्या जरूरी था क्या भगवान क्या करो अगर देखो भगवान ने आपकी लाइफ में आपको लास्ट लाइफ लाइफ लाइन दी है और फोड़ी देर लेट होगा लेकिन मुझे डाउट आया है पहले उसे क्लियर करो पहुचने से पहली ही डाउट है अच्छा ठीक है पूच्छ रोड़ पर एक लड़का इंट्रव्यू के लिए जाता है और एक लड़का होता है जो सूसाइड करने के लिए जाता है अब उस जिन्दगी सवारने की बचायए वह काई को बचाएगा ने वाले को बचाना मनुश्य का धर्म है लेकिन मरने वाले को बचाने में उसकी खुद की लाइव बरवाद होगी उसका क्या ममी देख बेटा अपनी जिन्दगी बनाने के लिए भगवान हजारों चांस देंगे तो मरने वाले को बचाना ही इंपोर्टेंट है तो मरने वाले को बचाया तो बॉर्डर पर गन पकड़कर जो देश की सेवा करने के लिए खड़े होते हैं उनकी पुण्णे मिलेगा क्या अफकॉर्स ओके ऐसा ही करता हूँ बाई वॉडर गन हलो हलो इसका मतलब हो आमी में नहीं जाने वाला मेरे भगवान ने मुझे रास्ता दिखा दिया अब चलो तुम्हारे घर चलते हैं वैसे भी मुझे लवर तो बोली दिया है ना अब तुम्हारा लवर कब आने वाला है ये सही से सुनो गाओं का नाम क्या है लक्षमेंट तीर्थ मैंने बोला थाना कि मुझे जमीन दे दो तुम्हें पैसे मिल जाएंगे लेकिन तुम लोगों को बहुत चर्वी चड़ गई है मैं वादा कर चिका हूँ कि इस जमीन पर एक फैक्ट्री खड़ी होगी और हमारे खांदान कि और यहीं चाहें कुछ भी कर लो कि भगवान के सामने तुम ची आवास बात कर सकता है लेकिन मेरे दादा के सामने कभी नहीं कर सकता क्योंकि भगवान कुछे माफ कर सकता है एक दोड़ दे अच्छा मैडम तुमको लव कैसे हुआ तुम्हारी लव स्टोरी तो बताओ समझो तुम्हारे घरवालों ने मुझसे पूछा कि तुम दोनों का लव कैसे हुआ तो मैं क्या बोलू इसलिए इंफोर्मेशन होना ज़रूरी है ना अगर तुम्हें नहीं बताना है तो जान दो तो मैंने पूछूंगा अच्छा ये बता तुम्हारी पढ़ाई कहां तक हुई है बीएसी कहां पढ़ी हो मैसूर में हमाराई तो बेल्ट है वैसे मैं भी एक कानी सुनाता हूं उसे ध्यान से सुनों फर्स टाइम कॉफी डे में देखा नेक्स टाइम बस में देखा यहां हुँ अरू अरे का यह तुम्हारा गाउं दिखी नहीं रहा है ठोड़ी दूर चल कर जाना होगा तो क्या बात है तुम्हारा गाउं तो कलर्फुल लग रहा है यहां मेला चल रहाए गया ओ कौन से भगवान का लक्षमी नरसिम्हा स्वावश्वाल सिंग निवास ओ हुख हरे कमाल है यहां तो कोई दिखी नहीं रहा है पूरा खाली खाली लग रहा है इतनी बड़ी हवेली लेकिन कोई रहता है कि नहीं इसमें अपाजी वो आ गया वो आ गया अरे कौन आ गया केमपर शीनू मुशा पकड़ो उसे पकाई लो हुख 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 अपाद km लोटло भाप कर दूच हुख हुख नही एक करद़ो वहा हुख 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 तादा जी अब अधी के स्वागत में जय इस वक्त यहां क्यों आ गए तरह आपको आने में दो मिनिट भी देर हो जाती तो पता नहीं यह लोग मेरी जान ही ले ले लेते करेक्ट टाइम पर आकर आपने मेरी जान बचा ली था मैं चलता हूँ आप लोगों का इतना बड़ा दिल होगा मा कसम मुझे पता नहीं था मैं तो पहली बार देख रहा हूं इनको नीचे करने के लिए बड़े घर वाले जो लोग होते हैं वह अपनी बेटी से बहुत प्यार करते हैं तो इसे बगा कर ले जाना गलत बात हैं यह म भगवान के लिए मुझे शमा कर दीजिये सर अरे मेरी मा तुझे सलाम हो अब जो कुछ भी हो तुमारे फादर और तुमारे ग्राइंट फादर जो भी लड़का देखेंगे उसके साथ तुम खुश रहो लेकिन भगवान के लिए मुझे बूल जाओ और मेरा रास्ता मैंने पूछा तो आप लोगों से भी वो लोग ज्यादा स्ट्राउंग है यह तो नामुम्किन है आप फोन करके बोल दीजिए मैंने आपकी बेटी को घर लाकर छोड़ दिया है आप लोग आपस में कुछ भी कीजिए मुझे क्या लेना देना मेरे लिए तो मेरी जान सर अमारे घर की बेटी किसके साथ जीएगी किसके साथ घर बसाएगी इसका फैसला करने वाले हम हैं सर तुम दोनों का प्यार मुझे मन्जूर है जाओ अंदर कि ससुर जी आपने ठीक नहीं किया अगर आपको आने में थोड़ी देर होती तो मैं उसे शूट कर देता चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करूंगा नहीं करूंगा अपने घर का कपड़ा अगर काटे पर गिर जाए तो उसे संभाल कर निकालना ही बुद्धिमान का काम है वो छोड़कर जाने को तयार है और अपनी बेटी के रिष्टे की बार्चित भी हो गई है तो हर खत्म होने तक चुप-चप बैटे रहा हां खाना खालिया हां खालि तो चुप-चप जाकर सो जाओ अरे भाई ये सब क्या चल रहा है इसे भोवी क्रिडा कहते हैं वो जो मटका है उसे जो मादमी पहले फोड़ेगा उस गाउवाले का सारा हक मिल जाएगा ये इतना भैंकर तरीके से क्यों बता रहे हो भाई ये बात और भैंकर है क्यारेक्ट्र में इतना डरा रहे हो यारे कमाल है कि आहे हो अर रहे हो ये हो ये रहे हो ये उनल्या थबता हम झाह्रावाप़े ये उनल्यां का NOTE णको ये हो ये दे हो जै 시कता है कि ये सूद बत्रता है कि इस बार भी शेर खांदान का लोग जीते हैं अरे रेफरी भाई ये युद्ध कैसा ये कैसी दुश्मनिय को समझाओ यार बहुत बड़ी कहानी है बैटा है तो वह कहानी छोटी करके बताऊ न अब यार देर समसाल पहले पुराने मैसुर शहर से दो प्रतिश्थित खांदान के लोग यहां पर आए थे पहला खांदान था सिंग खांदान और 2जमीदार शेर खांदान सिंग खानदान के लड़के की शादी जमीदार शेर खानदान की लड़की से होई हमारे अपाजी के तीन बच्चे थे एक लड़का, दो लड़की, उनका बेटा भगवान का रूप, जनता की सेवा ही उनका धार्म और जमीदार का भी एक बेटा और एक बेटी बेटा विदेश से अपनी पढ़ाई पूरी करके आया अम्मा जी अपने भाई से बहुत प्यार करती थी अपने भाई के बेटे के साथ अपने बेटी की शादी करवाना चाहती थी मगर ऐसा नहीं हो सका अम्मा जी की बेटी ने अपनी सारी बाते भाई को बता दी वो भरके ही खजानची से बहुत प्यार करती थी भाई को अपनी बहन से बहुत प्यार था बिना कुछ भी पूछे भाई ने अपने बहन के प्यार को स्विकार कर लिया और बिना कुछ बताए खजानची के साथ अपनी बहन की शादी करते और ये शादी लक्षमी नरसिम्ह स्वामी के समक्ष हुई और दूसरी तरफ उस लड़के ने इसे अपना अपमान मान कर दो लोगों को खोली बढ़ी और खुद भी आदिधिया किया ये सारी घटना उसकी मा के सामने वोई जिस सद्मे से उनकी भी मौत हो गई वही रुग जाओ आगे मत बढ़ना मेरे घर में चिराग जलाने का वादा किया था तुमने लेकिन मेरे पूरे खांदान को खत्म कर दिया तुम तो न्याय करते हो ना वो इसका न्याय करो न्याय को भगवान मनने वाला खांदान है हमारा, हम न्याय से पीछे नहीं अटते, इसी पल से हमारे दोनों बच्चे हमारे लिए मर गए, उन्हें गाउं से तड़ी पार कर रहा हूं, अपनी जाइदात का आदा हिस्सा मैं शेर खांदान को दे दूँगा उस दिन से भाई और बहन का रिष्टा तूट गया, सारे संबंद बिखर गये, बेटा उसके बाद कहां चला गया कुछ भी पता नहीं चला, उसके बाद गाउवाले हमेशा आपस में जगरते ही रहे, सारे संबंद खत्म हो चुके थे, लेकिन इस जमीन में किसी तरह का कोई रक्त पात ना हो, इसलिए दोनों खांदान के लोगों ने आपस में समझोता किया, और ये तेवहार मिलकर मनाते हैं, बस यही कहानी है, यह कहानी है, कहानी नहीं, बक्वास है, बस बस, जए अंजनी माता, हनुमान के भक्त हो, जिन्दिगी में कितना उखाड़ पाए हो, पढ़ाई, पढ़ाई, हाई स्कूल फाइनल येर फेल सर, सीधे बोलो कि एससी फेल हो, बड़ा आये लव करने वाले, ये बताओ काम क्या करते हो, कौफी डे में काम करता हूं सर, कौफी डे में सप्लायर, बरतन, सुन लिया न, तीन सो घर वाला बड़ा खांदान है हमारा इस सामराज्य का दामाद बनने वाला कौफी सप्लायर बरतन घीसने वाला है, छे, अपनी बेटी की शादी मैं इससे नहीं होने दूँगा, और नहीं इसके साथ मैं खाना खाऊँगा, कोई भी खाना नहीं खाएगा, यही लड़का मिला था इसे, चलो सब यहाँ से कोई बात नहीं हम किसी की इज़द करें या ना करें, लेकिन खाने की इज़द तो हमेशा करनी ही चाहिए, दुनिया में हर इंसान कमाता है तो किसलिए कमाता है, खाने के लिए ही न, नो प्रॉब्लम, तुम खाओ न, ए तुमने अपने लवर को फोन किया था, हां? कि ऊल्थ पिदर को उल्य उन, उन, ए तुमने खाने की इन जाल भासाए लेकिल, ए, खाने कोई जिए ऑपने बातों किया dabei, जाए्द की ङाल्या कुई, तुमने चाहिए, भासायों धाने की पासिए, लो भासाए, वासाए, उन, ए भासाए, खाने की न, लिएर वाणर इस अब चल क्या रहा है यह हमारे गाओ के कुछ दिया है यू में डव्डव या जी जीते का वही बिषाएगा ओहो जोड़ान है ऊसे आधक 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 चाहत देखा तुम्हें कर फिर्टार थे जो जो यहां बाला कि अग्डार थे जो जोर कि अपर जोर किन जोर कि अग्ड़ कि अपर रॉबर कि अब झाला कि अभाला है अब ह benefiting खाना खाते समय मैंने आपका बाहुत दिल दुखाया मुझे माफ कर दो सस्र जी ने मुझे बहुत आटा कोई बात नहीं सद्से अब और कोई हो तो सामने आए कोई है क्पा इसे आ्रा सकता है तुमसे हमारा ये लड़का हो राएगा ये लड़ेगा तुमसे इधार आ तु चला जा अब पेरी खायर नहीं हाँ तुझे धूल चटाने के लिए मेरा ये सिंग हो रहा है सिर्फ मेरे खांदान की लड़की से प्यार करने से कुछ नहीं होगा इस घर का मान सम्मान भी तुझे बचाना होगा अगर तुम जाकर उससे नहीं लड़ोगे तो मेरे ससुर जी की इज़त चली जाएगी और उन्हें अपनी इज़त जान से भी प्यारी है अब जाओ बली च जड़ूंगा आपकी इज़त बचाओंगा आजमाओ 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 चिंदा मत किजिए ससुर जी वह जीतेगा कोई तो दर्वाधा खो तुम आरे के बार रहा यार नहीं होता हो ना तूहीं जीतेगा अरा ममी बचाओ अब बच्ची भी जाबने कर ते अब यह भागवान को हमारे गाम वाले उठाए ऐसा चाहती हूं है अश्या चाहती है बजयारे नहादा वारो आरो सेट। अजकन जूए और झाल गजकन जूए एूए एूए कुछ नहीं है जो इसे हडाने की हिम्मत रखता है कि यहें है कि तो जयागा यहें। यह हमारा अमरितेश्वर स्वामी का मंदेर तो यह क्या यह कोई ना खेल शुरू होने वाला है क्या यह भी एक नया खेल है गेम के बारे में इंफोर्मेशन दे दी होती तो मैं भी तयार हो जाता ना अब तो मैं एक्दम फॉर्म में हूँ सामने वाले को सीधा गिरा दूंग यह तो केले का पत्ता ले जा रहा है शायद बाजू में शादी का प्रोग्राम चल रहा होगा मंगनी है सब मिलकर मुझे सूली पर चाड़ाना चाहते हो मुझे तो पहली समझाना चाहिए था कि तुम लोग कुछ ना कुछ तो मिस्टेक करने वाले हो नया कपड़ा पहना तुम लोगों से बात करके कोई फाइदा नहीं है पहले उस लड़की को ढूड़ना होगा है तुम भी मुझ पर क्या अन्याय ढ़ा रही हो ताजमेल बनाने वाले के हाथ काटने जैसा लग रहा है तुमारे प्यार की हेल्प करनी के लिए आया था मैं देखा जाए तो अप उल्टा इस तरह श्रिंगार करके मेरे सामने कड़ी हो लड़का तो बुद्धू है लगता है बली का बकरा बन गया है तुम तो मुझे भसाना चाहती हो ना लेकिन मेरे तैयार होने का कोई सीन नहीं है किसी दूसरे की प्रॉपर्टी का मैं की ओनर बन जाओ हां मैं तो आल कि उसेट कर लेते का था उस प्रतियों गीता में जितने के लिए है परेशान कानमने के लिए परिशान करने, मैं अरे तुम भी कमाल करती हो हर बात पर सुसाइट कर लोंगी आसे मुझे भी तो रोना आता है ना लेकिन आसू नहीं है पतानी तुम को कहां से आ जाते हैं पा कहा घौत तुम्हा से कहा जा रहे हो मुझे उनसे कुछ बात कर एंगेंट्स कर nurse कैसे नहीं करो गये मैं शादी के लिए मैं यहीं बड़ी बाथ है आप क्या सब कुछ हम तुमसे सावागा कुछ नहीं सब इसके नॉक उड़ाने कि लिए मैं कह रहा था कुछ नहीं सर जूट बोल रहा है क्या हुआ बेटा कुछ नहीं सर पूछे बिना मंगनी इसलिए मैंने बेटा आज का दिन बहुत अच्छा है मुहुरत अच्छा है ऐसा पंडित जी ने हमें बताया सब ठीक हो जाएगा तुम बिल्कुल चिंता मत करो कि देखो अगर अभी मैं गुस्टा हो जाऊंगा तो तुम्हें प्रॉब्लम हो जाएगी अब तक जो भी किया ना वो साब व्यर्थ हो जाएगा इसलिए अभी अंगुठी बतल दी तो शादी तो नहीं हो जाएगी ना इसलिए तुम भी दिल में कुछ मत रखो और मैं जाते वक्त मैं दे दूंगा वो आएगा तो उसे दे देना आज के जमाने में तो रीती रिवात से होने वाली शाधी भी टूड जाती है तो सिर्फ एक रिंग की वज़े से इंगेजमेंट नहीं हो सकती है ना जब दिल से दिल मिलते है तो रियल इंगेजमेंट होती है अप्पाजी की पोटी के मंगने के खुशे में बिटा ये इस मंदिर का पुराना रिती रिवाद है इस नंदी के बीच से स्वामी का दर्शन किया तो जिन्दगी बर खुश रहोगे ऐसे इस मंदिर की बर्शु से माननेता है अगर ये सब मेरी लबर को पता चल गया तो पता नहीं वो कितनी नाराज हो जाएगी अगर जो जाएगी यो री बेटी, मैम्स आपकी फ्रेंड तुले क्या नाम सूरिया है मेडम नमस्ते क्या है यह मैं जो चाहते हूं तुझे भी वही चाहिए हां मैं क्या करो तुम जो भी चाहते हूं वो मुझे भी सूट करता है हां हां कॉंग्राट्स तुझ में आकर मिलना ही है हम सब की नियति मेरी जिन्देगी में अभी रामायन शुरू होने वाला है और मुझे यहां बैठकर महाबारत देखना पड़ रहा है यह भी आ गई कैसे समझाँ इसे तुम खुश हो नहीं हां खुश हो या नहीं यह पूछ रही हूं मन चाहिए चीज मिलेगी तो खुश कैसे नहीं होगी जब कॉलेज में थी तब बिना पूछे मेरी बुक्स ले जाती थी सिर्फ बुक्स ही है यह सोचकर मैंने जाने दिया मेरी पसंद की हुई साड़ी जुम मैंने खरीदी थी वो बिना पूछे ले गई मैंने सुचा फ्रेंड है कोई बात नहीं पहन कर दे देगी पर अब तो तुमने हद ही कर दी मेरे ही बॉइफ्रेंड को पटा कर उससे इंगेजमेंट करके तुम उसे महाभारत दिखा रही ह चीज मैं चीज हूँ वो अभी और क्या-क्या सुनना पड़ेगा तुम दोने में प्यार के से हुआ अपनी लव स्टॉरी बताओ प्लीज बताओ मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ अपनी लव स्टॉरी बताओ उसे फर्स यह मुझे कॉफी डे में दिखाई दिये उसके बा पहले मैंने कहा फिर बाद मैं कहा तो इसने प्रपोस किया तुम्हें पूरा खत्म अरे इसने तुमसे तुम्हारी लव स्टॉरी पुछी तो तुमने मैंने जो बूला वो क्यों बताया और क्यों मुझे इस तरह फंसा रही हो आज तक फ्रेंशिप के नाम पर सेक्रफाइस चलो आज इसे भी तुम्हें दे देती हूं तुम खुश रहा हूं मैं सब बता दूंगा ना तो तुम समझ जाओगी मैं सब कुछ समझ चुकी हूं कुछ पताने की ज़रत नहीं है आमी जाने का बहाना करके यहां कर इंगिज्मेंट कर ली मुसे जुटता है तुमने हां र तुम्हारे नंबर पर कॉल करके मैंने बॉल ट्राइ किया था लेकिन मुझे तुम्हारा नंबर भी तो याद रहेगा नंबर छूटे कहीं कितनी मुश्किलों से मैंने अपने घरवालों को मनाया था और तुमने मेरी प्यार से पहनाई हुए इंगेज्मेंट ट्रेंग कर मैं उसे कैसे गुम कर सकता हूं मैंने तो अपने जेब में रखी है यह देखो लड़कियों की पीलिंग्स के साथ ऐसे कहते हो जब मेरे प्यार से दिये हुए पापी को तुमने लेने से इंकार कर दिया मुझे समझ जाना चाहिए था तुम्होरा प्यार में विश्वास ही किया कहा पपी अरे कहा की बात कहा पर करेक्ट कर रही हो बेबी इस नौट फैर देखो ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा वैसा मैं कुछ नहीं जानती हमारे बीच सब खथब अब उससे शादी कर एक खुशी सिर्ट अब उससे चाहिए बढ़ आ पर एक बुला रहे हैं चल लेकल बेबी आप अठीग नहीं चल लुट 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 फ्रेंग्शिप अड और अब आव गया दिसपोइंट्ट लुट लुट वावग तुम्हारी इज्ट को होलसेल में जा कर बेज दू इंग मेरे साथ थुट ना नगी नहीं होना जाहिए अज़ा अजा दूनिया को मेरे साथ क्या बात कर रहे हैं मेरे साथ बात कर मैं बैठी हुना तेरे सामने लोग इंगेजमेंट कैसे की यह बता मुझे लोफर नो बैड़ वर्ड्स यह तो गलत बात है गौरी होने वाले पती को ऐसे नहीं बोला करते हैं मेरे होने वाला बती। थू तू पती न jeśli गविया नियए बेडै़ एर लूव यूखासा va कैसे समझाना है यह में बहुत अच्छे से जानता हूँ यह बहुत अच्छे से जानता हूँ मैंने का ना तुम चीटर हो मेरे सामने तुमने इसे किस किया जब मैं नहीं रहूगी तब पता नहीं क्या गया होगा तुम नीचे बटके तु इसे दे दिया अच्छा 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 मैं न्यूस चैनल वालों को बिलाओंगी है हाई गौरी गौड मॉनिंग अरे बैग लेकर कहा गाँ जा रही हो गाँ जा रही हो ट्योहार हो जाने दो दोनों साहत में चलते है तुम यहां पर रहो तुम्हारी शसुर का गर है मेरा नहीं यह बहुत ज्यादा हो रहा है इस खेल को फूल स्टॉप लगा और आओ मेरे सा हाँ गौरी इसमें इनका कोई दोश नहीं है घलती मेरी है मैं शेर खांदान के लड़के को पसंद करती हूं उसका नाम संजय है मैं फ्रस्टेशन में सुसाइड करने जा रही थी तो ये मुझे बचा कर यहां ले आए संजय के मुंबे से आते ही मैं उसके साथ चली जाओंगे अब सुन लिया ना समझ गई ना और अब तो मुझ पर यकिन आ गया ना और मैं तुम्हें चोड़कर कहीं नहीं जा सकता यह पता चल गया ना अरे हंसी का तुम्हारे लवर को फोन लगाओ मैं बात करूंगा क्या करना चाहती हो तुम किसी दूसरे से प्यार करती हो तो फिर इसके साथ मंगनी क्यों कि तुमने उस खांदान में आखिर संजय नाम का लड़का कौन है तु जरा बता मुझे तुम इतना जूट क्यों बोल रही हो बता बता मुझे मारो दादी औरप जोर से मारो हाँ मैंने सब छूट बोला है मैं किसी को नहीं चाहते हूँ मैं चान बूछकर नाटक करके इसे यां लेकर आई हूँ मगर मेरे लिए नहीं आप लोगों यकिन नहीं हो रहा है ना दाधी मैंने पहली बार इसे इसके माता-पिता की बाते मैंने सुन ली थी इतने बड़े खांदान का लड़का है यह उन लोगों को बिना कुछ बताये तुम यह मंगनी कर रहे हो यह बात मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रही है आपको मैं हजार बार कह चुकी हूँ ऐसी बाते मत कीजिए वो मेरा ही बेटा है मैं इनके घर गई थी वहां बुवा का फोटो भी देखा इसके मा के साथ बात भेगी हाँ वो मेरा सगा बेटा नहीं है उस खांदान का बेटा है जिस दिन उसकी मा ने उसे मेरे हवाले किया थ उसी दिन से वो मेरा बेटा है मेरा अपना बेटा है मैं अपनी मर्जी से उसे नहीं भेजूंगी अगर वो चाहे तो तुम उसे ले जा सकती हो रोज उस फोटो के सामने आप शबरी के तरह इंतजार करती है ना अब वापस आने के लिए आपका बेटा नहीं रहा हूँ इस के पिंदा ने जो गलती किती उसकी वज़े से आज तक दो खांदान नरक में जी रहे हैं वो देखने के लिए मैं इसे यहां पर लाई हूँ जब यह प्यार करने वालों को मिलाने के लिए रिस्क ले सकता है तो अपने लोगों को मिलाने के लिए भी रिस्क लेगा और यही जरूर करेगा दादी कुछ मुझे गलती हुई है मुझे गलती हुई है मुझे माफ कर दो मा अब उस गलती को में ही सही करूंगा और अगर मैं ये काम नहीं कर पाया मा तो मेरा बेटा आकर करेगा कर आठरप सूर्या रुखो मेरी बात तो सुनो तुम चाहो तो यहीं रुको मैं तो जाओंगा नए नए-नए-नए-नए लाइफ में जितने भी लोग मिले सारे के सारे फसाने वाले ही मिले ची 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 क्या करमे मेरा सूरिया सूरिया सुना तो हलो आउंटी एक मिनिट सूरिया तुम्हारे माँता फॉन है हलो सूरिया मुझे पाफ कर दे बेटा इतने दिनों तक तुझ से जूट चुपाने के लिए वो लड़की जो भी कह रही है वो समसच है तुझी कांदान का मेंदा है मैं तुझे वहां नहीं वेजना चाहती थी बेटा तेरी तक्दीर खुद तुझे वहां लेकर गई है अब तुझे अपने पिता का एहसान चुकाना है अगले चार दिन तक तुझ उस पिता का बेटा बनकर जी उस दादी का पोता बनकर जी नहोगा बेटा उस वंश का उत्तराधिकारी बनकर जी उन दोनों परिवार को एक करते बेटा अब तेरे बाहर रहने का सिर्फ एक उद्देश है यही तेरा करताव्य है और तुझे ये पूरा करना ही होगा बेटा कि अन्सिका जी मुझे अपने घर में लेकर चलो कि अन्सिका जी मुझे अपने घर में लेकर चलो अगर आप खामोश रहेंगे तो कैसे होगा उन लोगों ने मंदिर की जमीन भी नहीं छोड़ी आप कु으면 कीढ़ कम से कम उनन से बात तो कीजिए ठीक है बहुत बहुत धन्यवारे मालेक चलो फाई मैं होस्पिटल से बोल रहा हूँ दादाजी होस्पिटल में है मा यहां से वहां तक जो होished दादाजी वहास्पिटल में है बेटा माब वहास्पिटल में है मैं और दादाजी उन लोगों से मिलने के लिए गए थे और आज जमिंदार किसी से भी नहीं मिलने वाले है अरे मालिक मेरी वज़े से आपको आना पड़ा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ मुझे माफ कर दीजिए माफ कर दीजिए कितनी बार कह चुका हूँ कि हमारे रास्ते में मत आया करो आज आपका टाइम खत्म हुआ रहताजे कहां मिलेगा वो अज उनके गाव में त्योहार है वहीं पर होगा वो इस शक्ती पीट में बैटकर सर पे हल्दी का पानी डार कर मन में जो भी मनत मांगेंगे तो देवी उसे पूरा कर देती है देवी मा आज तक मैंने आप से कुछ भी नहीं मांगा इतने सालों बाद मेरे एक दादा है ये मुझे पता चला उनके प्राणों की रक्षा करना बस यहीं इच्छा है कुष्टी में जीत किया तो सारी दुनिया जीत जाएगा इस बात के भ्रम्य मत जी किसी आदमी से पंगा लेने पूरे गाउं वाले हम शे खानदान गईकर बुलाते हैं सालों से हम लोग यहांपर राज करते आ पूरे काउँ में हमारे सामने कोई खड़ा स्क्ता इतना ही नहीं पूरे राज नहीं पूर आ किसी से पूछे गा ना तो हम लोग कौन है तुझे मालूम चल जाएगा लक्षमे नई बेटा पीछे अटजा तेरे खांदान के बारे में पूछो तो तुझे बताना पड़ता है लेकिन मुझे देखते ही लोग समझ जाते हैं चीते के के पास तीजी होती है शेर के पास गंभीरता होती है सिंग के पास गर्जणा होती यह लेकिन सूरिया के पास तीनों चीज़ें हैं मेरे गाओं में मुझे Souljur कहते हैं अगर तो विरुदर पे जा लटने वाला हर इंसान भी तो सोलजर ही है मैं सोची रहा था कि बॉर्डर पर जाने वाले इंसान को भगवान ने यहाँ पर काई को छोड़ दिया डिसाइड हो गया है मुझे तो बस युद्ध करना है चाहे वहाँ हो या फिर यहाँ पर अब तू तयार हो जा बेटा तू ही पाकिस्तान मैं हूँ हिंदुस्तान बॉर्डर तुम पार मत करना मैं ही पार करूँगा जाओ आजा माड़ो माड़ो पार जाइड़ो प्रइब तो, कर दो कर दो लुए रूह, लुचिह द praticamente सम्सित ze देहां कि लाइफ में सबको बर्थ डेट तो याद रहती है लेकिन किसी को डेथ डेट पता नहीं होती लेकिन तेरी डेथ डेट मैं पताता हो जब तक वो सांस लेते रहेंगे तब तक तेरे जान की वैलिडिटी है जिन्दा रहोगे तो कहीं और भी प्रपर्टी बना पाऊगे ये जमीन के पेपर किसानों को दे दो कुष्टी में हवारे आदमी को हराने के बाद उसे खत्म कर देना चाहिए था उसे छोड़कर बहुत बड़ी गल्ती हुई इसको मारा उसने उसकी इतनी हिम्मत हो गई है शेर खांदान का नाम सुनते लोग ड़ने लगते हैं सब लोग अपना सर नीचे करके बात करते हैं उसने स्थार उठाने के हिम्मत कैसे की उसकी गर्दन काटकर अगर इस दरवाजय पर उसकी गर्दन नहीं टाइंगी तो मैं शेर खांदान का बेटा नहीं आज़ो विक्रम हां जोहार तक रुख जा उसकी मौत मैं भी देखना चाहता हूँ मेरे खांदान को बचाने के लिए तुम्हारे अंदर सारे गुण मावजूद हैं इसलिए मैंने अपनी पोती की शादे तुमसे करवाने का फैसला किया मगर तुमने सब के सामने मेरे खांदान को लज्जत कर दिया उस समय जो वह छोटी सी गलती हुई थी उसकी वज़से आर्ज तक दुखी हूँ अब फिर एक और गलती करके ऐसा मत करो कि मैं अपनी मौत तक दुखी रहूँ इतना ही रहने दो फिर कभी ऐसी गलती मत करना ज चेंज दाधाचि निंग तो कहा है ना क्या कैती हो बुजूर्ग इंसान है अगर गुस्से में दो बाते बोल दी तो एड़्यस करना होगा ना क्या एड़्यस करना होगा प्रैक्टिकली जीना सीखो कितनी उम्र है तुम्हारी हां 24 इस एच में तो लड़कियां पब और ब नहीं ना तो इसे ही गिफ मान लो प्लीज यार मेरे लिए इतनी हेल्प कर दो ना वो लोग है यह पांडव लोग है और मैं श्री कृष्ण परमात्मा दोनों को मिलवाऊंगा है चल निकल यह तो कभी सीरियस ही नहीं हो सकता चलो ठीक है तुम कहती हो तो एक लास्ट ट्राइ सब्स्क्राइब करनी है थे डितना बड़ा लॉकर ओपन करने के लिए चोटे से पिन की जरुरत पढ़ती यह उसी तरह बड़ी समस्या के कोई छोटा सा सॉल्यूशन होता है जो शक्ति से नहीं होता उसे युक्ति से करना पड़ता है प्यार से प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है तो प्यार से ही उसका एंड करना होगा या बेबी वो भी मेरे स्टाइल से कौन है वो लड़की यह शेर खांदान के लड़की है यलो आम को देखकर खाना चाहती हो तो उसमें कोई गलत बात नहीं है एक्सप्रेस करना सीखो मेरा भी आपकी तरह सेम कैरेक्टर है इसलिए एक्सप्रेस कर रहा हूँ एक्चली तुम्हें पहली नजर देखते ही मुझे तुमसे प्यार हो गया हां लव एट फसाइट डरो माद मैं ऑपोजिट पार्टी का होकर भी आपसे प्यार करता हूं कह रह अपने मर्जी से एंगेजमेंट नहीं की थी मुझे धोका देकर एंगेजमेंट करवाई गई थी अरे मैं सच कह रहा हूं क्या हुआ है समझाई मुझे बताता हूं फ्रेंड्स मैं दूसरे लड़के से प्यार करती हूं एक हफते तक मुझसे प्यार का नाटक करो ऐसा बोल हूं और देखोना मैरे साथ ही है क्या किया रहा है अगर इसने इस लड़की से शादी कर ली तो दोनों फैमिलीज एक हो जाएंगे ऐसा सूच रहा है ओहो इसे ही थी त्याग जाए था क्या ये बाइश इधर आँ जिस पीट से वो जा रहा है लगता है आज तो उसे पटाए ही लेगा नहीं गाओ की लड़किया बहुत स्ट्रॉंग होती है इतनी आसानी से नहीं पड़ती नहीं तू उसकी बारे में नहीं जानती वो बहुत स्मार्ट है डायलोग से ही उसे पटा लेगा जिए लव यू प्रपोस कर रहा है शौक मत होना मैंने आपको आई लव भी बोला तो आपको भी मान लेना चाहिए जुरूरी नहीं है जस्त एक्सप्रेस कर रहे हो ना यह सारी बातें दिल पर मत लगाई एं इस बारिश चाहिए बारिश को फूल चाहिए और इस फूल को हाथ चाहिए मैं आपकी हासी देखने के लिए बिताब हूँ तो स्वीट मैंने कहा था ना वो से अपने डायलोग से पटा ही लेगा तैंक यू जानू यह यह कमर बंद बहुत अच्छा है जुमका भी हाँ तैंक यू लक्ष्मी के जैसे दिखती हो अचुडिया है औरे वो तो सूपब है सूपब सूपब बहुत थांक्यू ओके बाइ कल में गाउं के माहर पाढ़ के बीचे तुम्हारा अनिसार करूंगी इसकी तो इसे तो रहे चोड़ मुझे चोड़ को क्या है फ्रेंड्शिप इस बेटर देन एवरिधिंग हम चल लेंगा तुपट्टा पार देट में है तुम लेट आओगी तोचकर मैं भी थोड़ा सा लेट आगि अच्छा च्छा सौरी यहां थांक्यू कैने है बोलो ना अच्ली हाँ अच्छी एक्च्छी तो मुझे आपकी स्माइल बहुत अच्छी लगी थी सेकिंड टाइप मिलने के बाद मुझे आप अपने तो मुझे इंप्रेस कर दिया खाना चाहती हूं पर भूखी नहीं लगती हूं अच्छा मुझे तो लगता है आप पे मेरे पे मेरा देल आ गया है यह सब क्या चल रहा है वहां वह लोग उस पत्थर पर अपने प्यार का मंडब बना रहे हैं अच्छा है अच्छा है मेरी तरफ से आपको एक चूट इस गिफ में तीन दिन में ही से पटा लिया तुम्हारे खांदान को मिलाने के चक्कर में मेरी लाइफ बरबाद हो गए यहार वाव सो क्यूट अब बुरा ना माने तो क्या मैं एक बढ़ हग कर सकती हूं पीस कड़क से पकड़ना हां यहां यहीं मेरा इकलौता लड़का है एलल भी पड़ा है हम तो बस इतना चाहते हैं कि अच्छे से खांदान से हमें बहुं मिल जाए हम जानते हैं आपका दिल बहुत बड़ा है बस आप अपनी पोती की चादी हमारे बेटे से करवा दीजिए पहरे लड़की तो देख लो ठीक शास्त्री जी ने कहा था कि लड़की का नाम बहुत अच्छा है पूछ लिजे इने शास्त्री जी हां हां बहुत अच्छा नाम है बहुत मंगल दायक नाम है ये तो गुरु बल तारा बल चंद्रबल सब बहुत अच्छे हैं बातचित करने के लिए आज सबसे अच्छा द हमारा खान्नान किसी गुरू की बात को अस्विकार नहीं करता है हमारी तरफ से हाँ है लड़की है इतना अर्जंट आने के लिए और इतनी देर लगा देती है अब तक जो हुआ अब उसे थपन मार दो पर यह कहां वहां चल्ट वह खुदी अर्जंट आने के लिए बोलती हो और बात में खुद लेट हो जाती हो बताओ बात क्या है बहुत सीरिस बात है क्या कि मुझे ढाट नुहीं यह दाटना मत मुझे डाटना बटना नहीं आता है बोलो चक लग सकता वी कोई बात नहीं चलो बोलो यह क्या बोल रही है लक्षमी जी प्यार करने का सफ नाटक था भस अर्यू सीरियस मैं प्यार करती हूं सिर्फ उनसे किस से इनसे नमस्ते जी मेरा नाम प्रशान भेंडारी यह मैं पिछले तीन साल से इनसे प्यार मैं इसका लवर मैं क्या खाली जोकर हूँ मुझे क्यों ऐसे फूल बनाया मैं तो कितनी आशा के साथ आय था साब आउट हो गया तू सच के रही है ना कहीं तू तो से प्यार नहीं कर दी नहीं तो मुझे तो डाउट है अच्छली आपने उस दिन कहा था ना कि कॉंसेप्ट क्या कहा कॉंसेप्ट काहे का वहीं लवस मुझे बहुत पसंद है उन्हें मिलवाने के लिए आप कोई भी रिस्क ले सकते है वहीं उसका और इसका क्या कनेक्शन है आप से मैं प्यार करने का नाटक करके आपके साथ भाग जाओंगी मेरे घरवाले सोचेंगे कि मैं आपके लेकिन मैं समझ नहीं पाया जलो खुष रहो एंजोई केरी ओन अब मारा प्लान पूरा उल्टा हो गया है अब मेरे किसी और के साथ इंगेजमेंट हो गई है अब हम दोनों भाग गए तो मेरे घरवाले चान ले लेंगे और ऐसा कोई भी नहीं है जो हमारी है कर सके तो फि मुझे माफ कर दो मैं इसे गलत समझा बगवान जी मैंने इतने अच्छे लड़के पर डाउट किया आम सौरी बगवान जी साथ चन्दमों तक इसे ही मेरे पती बनाना अच्छे अब तुम दोनों जैसा मैं बोलता हूं वैसा ही करना साले साथ वाव क्या ड्रस है इस ड्रस में बिलकुल फिल्म स्टार लग रहे है मैं आपका बहुत ड्रस दिलवा दूगा मेरे पांस बहुत पैसा है मालिक यह लक्षमी कहा है लक्षमी मालकिन कहीं दिखाई नहीं दे रही उनके कमरे में से यह चिट्थी पूछी डादा ज मेरे तीनों भायों ने मेरा जरा भी साथ नहीं दिया लेकिन उसे खांडान वाले सूरिया ने मेरा साथ दिया मैं तो उसी आधिया पक्सचादी करूगे लक्षिभी विक्राम कु sehe, अबिक्राम कुछ क Sümm मैं इस लड़के से प्यार करती हूँ मुझे वो लड़का बिल्कुल भी वैसे नहीं है भाईया मेरी पहन से शादी करने की तरी हिम्मत कैसे हुई भाईया जी कैसे बहाई हो तुम से तो अच्छा हो मैं सिंग का अंदान वाला लड़का है वैया पच्चीस साल पहले उसकी भाई ने एक अजांची को चाहने वाली उसकी बहन के साथ आगे पीछे कुछ भी सोचे में ना उन ओर तुम हो की अपनी ही बेहन के सामने उसके प्यार का खुल करने जा रहे हो कैसे बहाई हो तुम ठीक शारम आती है मुझे तुम पर अगर तुमसे गुझ्सा है तो मुझे थपड मार दे वगर ऐसा इसी बाते मत कर मुझसे तुजा अती मेरी बहर मुछे बहुत प्यारी है मैया देख तुम्हारा ऐसी बातें मत करने तुझे सा चाहेगी ना बहना वैसा ही होगा तू इससे शाधी करने चाहती है इसी से शाधी कर जा एक मेरी बैर का खयाल रखना हां तुर्ण को फॉन कार अलो चंदू लक्षमी घर में चिठी रखकर भाग गई है वो सिंग खांदान वाला सूरिया नसिम्मा स्वामे के मंदिर में उन दोनों की शादी करवा रहा है एड़को गाड़ी पीशलो फास्ट कैसी आइडिया थी तुमने अगर थोड़ी भी देर हो जाती तो हमारी जान चली जाती पता है तुम्हें चाहने वालों के साथ लाइफ लॉंग जीना चाहते हो तो जान को खत्रे में डालना ही पड़ता है पता है ना हां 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 क्या क्या चाहitar है क्या अध्या के सामने बंग यूं ने उस दिन कहा था लेकिन आप niye एक न सुनी आप तुसे इस खांदान का रक्षक बोल रहे थे लेकिन वो तो हमारी जान लेने पर तुला है मिससे उस खांदान की लड़की को ले जा करके एक लड़के से शादी करवा रहा है खलते की बहुत बड़ी खलते की तुने शेर की मान में हाथ डाल के अपनी होल्ट को बुलावा दिया है गलत किया मुझसे पंगा लेकर तुम लोगों ने बहुत गलत किया है किसके सामने खड़े रहकर बात कर रहे हो ये पता भी है मैं सूर्या हूँ फ्रेंड्स मुझे सोल्जर कहते हैं और लोग मुझे लोकल लीडर कहे के बुलाते हैं इस मिट्टी में कदम रखने के बाद इस सिम्हा खांदान की सीड़ी चड़ने के बाद मुझे पता चला कि मैं कौन हूँ विजय सिम्हा रुद्र प्रताब जी का एक ही पुत्र वन एन ओन लिसन सूर्या रुद्र प्रताब क्यों नाम सुनते गुस्सा बहुत बढ़ गया क्या या फिर अंदर से खून उबनने लग गया मुझे इसी जगा पर मारना चाहते हो ना बस बहुत हो गया मर कर 25 साल पूरे होने के बाद भी लोगों द्वारा रखा हुआ मेरे पिताजी पर का प्यार और सम्मान कम नहीं हुआ और उनके नाम की वैल्यू भी कम नहीं हुई और तुम लोग बदला लेने के लिए मर रहे हो अभी भी कहता हूँ कि ये जगणा वगणा सब बन कर दो लेकिन तुम लोग तो सिर्फ मारना और काटना ही जानते हो ना दुश्मनी बढ़ाना तुम लोगों की आदत है अगर ऐसा है तो मैं भी तुम्हारी दुश्मनी का सामना करने के लिए यहाँ पर खड़ा हूँ इसी जगा इसी पल ये डिसाइड हो जाएगा युद्ध को रुखवाने के लिए युद्ध करना होगा तो फिर आओ गाउं के बीच नहीं थोड़े लोगों के बीच नहीं खांदान खांदान के बीच नहीं ये युद्ध तुम्हारे और मेरे बीच का है आजाओ शेर पाले हैं, तीन तीन शेर पाले हैं, तो आजाओ, बहुत बोलते रहते हो ना, भेजो तुम्हारे पोतों को, एक साथ भेजो, सिम्हा वेटेंग कर दो इसे पोटी पोटी कर दो इसकी आओ यहाँ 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 आओ यहाँ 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 तो आफ डप्स defenses अंया आडो करिसेट का लेसे हैं औरें झाल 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 मारो लेकिन पीछे से नहीं मारो अगर मारना है तो आगे से मारो इधर उधर नहीं अगर मारना है तो फिर दिल पर मारो मुझे दिल पर मारना पसंद है अरे मारो ना भाया भाया वो मेरा पोता है भाया मेरे आधी उम्र आपको मिल जाए यहीं मेरे इच्छा है भाया ससुर जी इसका नाम निर्मला है मेरी खास दोस्त क्यों रुक गए मारने को नहीं हो रहा है ना क्यों बहन के प्यार ने और मम्ता ने आपके हाथ बांध दिये क्या 25 सालों से नहीं सुना आपकी बहन की आवाज में इतनी ताकत है तो 25 साल साथ में रहने वाली मेरे पिता जी की बहन की आवाज में कितनी ताकत होगी इसका अंदाजा भी है रुक क्यों गए बहन अगर प्यारी है तो ऐसा लगेगा उस दिन वो मरने जा रही थी तो मेरी बहन की जान मेरे लिए मुख्य है ऐसा मेरे पिता जी को लगाओगा उस दिन चाहे मैं रहू या फिर आप रही है वो बहन के बारे में ही सोचेगा एक बहन का प्यार अपने भाई के लिए बहुत एहमियत रखता है चाहे कितने भी युग बदल कियो न जाए बहन बहन होती है उस दिन मेरे पिता जी का किया हुआ अगर गलत था तो आज आपकी पोती जो कर रहे हैं वो भी गलत है आपके पोती को भगाने में मैंने मदद की है थंडा नहीं हुआ क्या मेरा पोता है मेरा पोता है उसे मारना चाहते हो तो मुझे मारो मुझे मारो मार दो मुझे मैं इतना क्रूर हूँ मैं इतना मैं इतना क्रूर हूँ जी जा जी इतने दिनों तक मैं अंदकार में था तुम्हारे पोते ने मेरी आखे खोल दी मुझे माफ कर दो जी मैंने अपना वादा निभाया मैं आपका ही बेटा होना लेकिन मेरी आपको जुरूत नहीं है मेरी ज़रूरत नहीं है नहीं चाहिए ना वाद में समत के बेटा आज भी तुम मेरा ही बेटा है कृष्णा को देवकी ने जनम दिया है अरे अश्वदारे पाला है अरे जब देखो तब तुम जय जय बोलते हो अरे आज तो इनके लिए एक बार जय बोलो दुनों खांदानों के मिलने के कुशी में जय दो खांदान मिल गया रिष्टा भी एक हो गया अलग अलग अरपित होने वाला अब एक होकर उस स्वामी पर अरपित हो रहा है यह सब हो जाने के बाद अगर आपको लगता है कि उसकी लाइफ में आप कोई सर्प्राइज नहीं है तो ऐसा मत सूचिए एक सर्प्राइज रेडी है क्या कहा आर्मी में नहीं गया अब मैं उसके साथ अपने बेटे की शादी नहीं करूंग आप यहां क्या कर रही हो मैं सुसाइड करना चाहते हूं फिर से सुसाइड वो क्यों इस बार मुझे सची में प्यार हुआ है किससे प्यार हो गया हां तुमसे